आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ अंडे की एक अनोखी रेसिपी। उसके लिए मैंने चार से पाँच अंडे उबाल लिए हैं। उसके बाद हमको करना है इसे कद्दूकस। तो चाहे ग्रेटर मोटा हो या पतला हो, कोई मसला नहीं है, आप इसको अच्छे से ग्रेट कर लें, यानी कि कद्दूकस कर लें। वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक करें, शेयर करें और अगर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। उसके बाद ये देखें हो गए हैं कद्दूकस। अब हमको कुछ वेजीज़ लेनी है जिसको हमको हल्का सा फ्राई करना है। तो वेजीज़ में मैंने लिया है स्वीट कॉर्न, गाजर और शिमला मिर्च। आप चाहें तो कुछ और भी ऐड कर सकते हैं, अपनी अपनी चॉइस है यहाँ पर। तो इन वेजीज़ को मुझे हाफ़ कुक करना है, तो पाँच से सात मिनट तक मुझे इसको तेल में हल्का सा फ्राई करना है। तेल मैंने सिर्फ दो ही चम्मच डाला था, तो बस थोड़े से तेल में इसको देखें हाफ़ कुक कर लिया है मैंने। अब उसी कढ़ाई में मुझे डालना है अदरक लहसुन कटा हुआ, तो एकदम बारीक कटा हुआ अदरक लहसुन है, ये देखें दोनों। और इसको हमको करना है फ्राई। तो फ्राई करने के बाद मैंने तीन प्याज ली हैं, प्याज थोड़ी छोटी थी और आप चाहें तो कम ज़्यादा कर सकते हैं। प्याज को ध्यान रखें कि हमको एकदम बारीक काटना है, छोटा-छोटा चना साइज़ काटना है। और अगर आपको इस तरीके की प्याज काटना सीखना है तो भी आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। अब हमने इन प्याज को हल्का फ्राई कर लिया है। जैसे ही ये थोड़ी सी गुलाबी हो गई तब हम इसमें सारे मसाले डालेंगे और मसालों में डालेंगे नमक, हल्दी, मिर्ची, ज़ीरा पाउडर और साथ ही काली मिर्च। अब हमने इसमें ऐड कर दी है आधा कप दही। दही ज़रूर ऐड करें, दही से बहुत ही अच्छा टेक्सचर आता है और बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। तो ये सारे मसाले दही के साथ होंगे अब कुक। तो ये देखें इस तरीके से चम्मच चलाते रहना है, चार से पाँच मिनट इसको पकने देना है। और जैसे ही ये पक के हो जाएगा तैयार, तो अब हम इसमें डालेंगे अपना वही कद्दूकस किया हुआ अंडा। देखें भाई, अगर वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक करना ना भूलें और अगर चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें भाई। और देखें हल्के हाथों से, ध्यान रखें हल्के हाथों से इसको मिक्स करें, ज़ोर ज़ोर चम्मच नहीं चलाना है, ज़ोर ज़ोर चम्मच चलाने से सारे अंडे बिखर के टूट सकते हैं और ये एक लड्डू बन जाएगा अगर आपने ज़ोर ज़ोर चम्मच चलाया तो। तो हल्के हाथों से चम्मच चलाना है और साथ ही अब हम इसमें वेजिस डाल देंगे, सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखें हल्के हाथों से अब हमको इसको सारा मिक्स कर लेना है। थोड़ा देर ढक्कन ढक के पका भी लेंगे इसको। तो तीन चार मिनट तक मैंने इसमें चम्मच चलाया है और चला चला के पकाया है। उसके बाद अब मुझे ऐसा लगता है कि इसको थोड़ा देर ढाँक देना चाहिए। तेल मैंने बहुत ही कम डाला था। भुर्जी से बहुत ही अच्छी लगती है ये रेसिपी, काफ़ी अनोखी है और अगर रोटी या पराठे के साथ मिल जाए तो मज़ा ही आ जाता है। तो आप ज़रूर ट्राई करिएगा इस रेसिपी को। अब मैं इसको ढाँक रही हूँ, पाँच से सात मिनट के लिए इसको पका लें एकदम कम फ्लेम में, ताकि अच्छा सा अरोमा आने लगे, खुशबू आने लगे इसमें से। और ये देखिए बन के हो गई है तैयार। वीडियो अगर पसंद आया है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट करना ना भूलें। बताएं कैसी लगी आपको ये रेसिपी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.